नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि पोषण ट्रैकर ऐप का एक नया अपडेट फिर से जुड़ चुका है और वो अपडेट है 11.4 का। तो आप सभी आंगनबाड़ी सेविकाएं अभी तक 11.4 के अपडेट को प्ले स्टोर से अभी तक अपडेट नहीं की हैं, तो आप लोग इस 11.4 के नए अपडेट को प्ले स्टोर से जाके अपडेट कर सकती हैं। आज के इस वीडियो में आपको जो खास जानकारी देने वाला हूँ वो है home visit का शेड्यूल। जैसे कि इस home visit शेड्यूल में आंगनबाड़ी सेविकाएं कुछ गलतियां कर रही हैं, वो गलतियां आपको आगे नहीं करनी है। जैसे कि आप लोग poshan tracker App में जो लाभार्थियों का डाटा भरते होंगे तो आपको इस प्रकार का एरर करके जो मैसेज देखने को मिल रहा होगा, तो ये एरर मैसेज क्यों दिखाता है और वो कौन सी गलतियां हैं जो आंगनबाड़ी सेविकाओं को नहीं करनी है, आज के इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप इसकी जानकारी देने वाला हूँ। तो आज की ये वीडियो सभी आंगनबाड़ी बहनों के लिए काफ़ी खास है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं इस चैनल के साथ नहीं जुड़ी हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन ज़रूर सेलेक्ट कर लें, क्योंकि मैं इसी प्रकार के नए नए कंटेंट अपने चैनल पर लेके आते रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
तो देखिए।
यहाँ पे जो home visit शेड्यूल का जो कैटेगरी है उसको सबसे पहले हम लोग ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप सभी आंगनबाड़ी बहनें इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा कि कौन सी गलती आपको poshan tracker App के गृह भ्रमण करने के दौरान नहीं करनी है। जैसे ही आप लोग ओपन करेंगे तो यहाँ पे सभी लाभार्थियों का कैटेगरी ओपन हो जाएगा और किस लाभार्थी के कैटेगरी में कौन कितने home visit का जो डेटा है वो यहाँ पे से आप लोग देख सकते हैं। और जैसे कि मान लीजिए हमें किसी लाभार्थी के घर पे home visit का जो डेटा है उसको सबमिट करना है, तो हम क्या करेंगे, उस लाभार्थी के कैटेगरी को ओपन करेंगे। जैसे कि मान लीजिए हम जीरो से छः महीने वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन करते हैं। आप जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको आज के लिए जो डेटा दिया जाएगा वो यहाँ पे देख सकते हैं और जो आने वाला तारीख है उसकी डेटा देखने के लिए आप यहाँ से उसकी लिस्ट देख सकते हैं कि कौन से तारीख को हमको कौन से लाभार्थी के घर पे विजिट करना है। और ये जो लेट वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, जैसे कि आज के लिए जो डेटा आप लोग को यहाँ पे दिया जाता है वो आप सभी आंगनबाड़ी सेविकाएं नहीं भरती हैं, इसलिए वो लेट वाले ऑप्शन में चला जाता है। तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको जो आज के लिए डेटा दिया जाता है वो आज के दिन ही सबमिट कर देना है। तो इससे आपका जो लेट वाला ऑप्शन में लाभार्थी जाते हैं वो लाभार्थी नहीं जाएंगे।
तो देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि तीन लाभार्थियों का हमें गृह भ्रमण करके उसका डाटा सबमिट करना है। तो यहाँ पे तीनों लाभार्थियों को हमको आज ही सबमिट कर लेना है। सबमिट करने के लिए आपको ये जो रन वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे विजिट करने की जो तारीख है उसको दर्ज करेंगे। जैसे इस जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो उसी दिन का यहाँ पे डेट ओपन होगा। तो आपको क्या करना है, इस ओके वाले बटन पे सिलेक्ट करके यहाँ पे सबमिट कर देना है। ऐसा आप लोग हर रोज़ करेंगे तो आपका जो लाभार्थी है वो लेट वाले ऑप्शन में नहीं जाएंगे। लेट वाले ऑप्शन में जाने के से क्या होता है कि कई बार आंगनबाड़ी सेविकाएं ऐसी गलती करती हैं कि जो आज के लिए डेटा दिया जाता है वो नहीं भरती हैं तो वो लेट वाले ऑप्शन में चला जाता है। तो देखिए जैसे कि यहाँ पे किसी लाभार्थी का जो कैटेगरी है वो लेट वाले ऑप्शन में चला जाता है। तो आप लोग यहाँ पे एक बात को ध्यान से समझिएगा, जैसे कि यहाँ पे छः बारह दो हज़ार इक्कीस का इस लाभार्थी का home visit करना था, लेकिन ये आ, किसी कारणवश आंगनबाड़ी सेविका इस लाभार्थी के कैटेगरी को उस दिन सबमिट नहीं कर पाई है, इसलिए ये ले ये लेट वाले ऑप्शन में चला गया है। तो अब जब आप लोग इस लाभार्थी को उस दिन की डेट भरेंगे तो आपको यहाँ पे एरर का मैसेज देखने को मिलेगा। जिस दिन लाभार्थी के घर पे जाएंगे उस दिन का डेट यहाँ पे भर के सबमिट करेंगे। तो आप लोग जैसे ही सबमिट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एरर भूल का आप लोग को मैसेज देखने को मिल रहा होगा। तो इसी गलती के कारण होता है कि यहाँ पे जो एक महीने से पुराने लाभार्थी हो जाते हैं तो उसका डेट यहाँ पे आप लोग भरेंगे तो आपको ऐसा मैसेज देखने को मिलेगा। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। जिस दिन आपको लाभार्थियों का डेटा मिलेगा सबमिट करने के लिए आपको उसी दिन सबमिट कर देना है। तो आप लोग ऐसा करेंगे तो आपको इस प्रकार के मैसेज देखने को नहीं मिलेगा। तो जितने भी लाभार्थियों का डेटा आपको दिया जाता है रोज़ के दिन भरने का, तो आप लोग रोज़ ही कोशिश कीजिए कि इसको कंप्लीट कर लें। आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को home visit का जो शेड्यूल है उसको भरने में अब आसानी होगी। तो आप सभी को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।